नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण को लेकर सुप्रीम कोर्ट में शुक्रवार 10 नवंबर को सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हर साल जब हम दखल देते हैं तभी एक्शन क्यों लिया जाता है। दिल्ली सरकार को फटकार लगाते हुए कोर्ट ने कहा कि हम नतीजे देखना चाहते हैं। जस्टिस संजय किशन कौल और जस्टिस अहसानुद्दीन अमानुल्लाह की बेंच ने सरकार से पूछा कि पिछले छह साल से आप क्या कर रहे थे। शायद भगवान ने दिल्ली के लोगों की प्रार्थनाएँ सुन ली, इसलिए गुरुवार रात में बारिश हो गई। शुक्रवार 10 नवंबर को ही दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने कहा, 13 से 20 नवंबर को लागू होने वाली ऑड इवन स्कीम अब नहीं होगी। बारिश के चलते दिल्ली की हवा की गुणवत्ता में काफी सुधार हुआ है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में राय ने यह भी कहा कि दीपावली के बाद सरकार एयर क्वालिटी का रिव्यू किया जाएगा। अगर एयर क्वालिटी में गिरावट आती है तो ऑड इवन स्कीम शुरू की जा सकती है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।